नमस्कार मैं हूँ आमन यतन वर्मा और इस समय आप मुझे देख रहे हैं on expose India नमस्कार सस्रीकाल आदाव और मैं हूँ आपके साथ आपका साथी आपका होस्ट आपका दोस्तों महरवान कदरदान आ गया हूँ मैं आपके पास आपके साथ अच्छा भया अच्छा आगे बढ़ रहे हैं आगे बढ़ रहे हैं माफी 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 तो दोस्तों मेरे साथी मेरे हम रही हो आजब गजब की मामले की पहली जो खवर है उसी में मैं आपको इस पेस की सहर एक गुबारे में बैठ कर पाऊंगा चलेंगे क्या ओनो जिहां 2024 त कोड़ा और प्लान सेट कर लिया कि लोगों को ऐसे बैलून में विठा कर इस पेस में घुमाया जाएगा जी हां सुनिए अभी मत उडियेगा क्योंकि अभी इसका टेस्ट पूरा किया गया है इसमें इंसानों को नहीं विठाया गया है लेकिन आने वाले समय में आप इसके 130 बीवी 203 बच्चे बाइया यह एक मौलाना साहव है जिन्होंने जीते जीतने बालक इतने बालक और इतनी बीवियां देख ली थी जिनके मरने के बाद भी कहीं बीवियां प्रेग्नेंटी तो बच्चों की गिनती बढ़ गई जिनने ये ख़बर लिखने वाले लोग भी की शायद गिर ही नहीं पाए इसलिए 203 बच्चे ही बताएं आप पूर नाइजर स्टेट के मोहमद बैलो अभू बकर का ये कारनामा है मरते मरते 86 बीवी इनकी जिन्दा थी बागी पर लोग पहुंच चुकी थी इतनी शादिया करने के बाद ये गिरफतार भी हो गए थे ए राम हवरे हैं या बावार हैं यूट्यूब से देखकर कुछ भी किया जा सकता है बहुत कुछ सीखा जा सकता है आपको नहीं पता होगा ना लेकिन नुरूल हक को पता था उसने यूट्यूब से देखकर अपनी मारूती की कार को एक स्पोर्ट्स कार बना दिया और पॉंडे ने कमाल की कार बनाई है जिस पर फोटो खिचवाने वाले लोगों की भी बीड लगी रहती है और चैनल पर भी खबरे खूब चल रही है एक खबर और सुनिए ये किसानों की खबर है हाँ वही किसान जिन्होंने बॉडर घेर रखे हैं तो भाईया कोई चैनल वाला इनके पास पहुँच गया प्लानिंग की नहीं थी तो नारे पुल्टे लगे सुन लो नहीं नहीं सुन लो दोस्त पहले सुन लो प्लानिंग ठीक से कर लिया करो एक्सपोज मत हुआ करो वरना मामला अजब गजब हो जाता है जी हाँ सुनो अब चलो हम ऐसे अंदाज में सिर्फ संडे मुई आपसे मिलेंगे अब भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो फिर अगले संडे लोटिविकेशन नहीं आएगा इसलिए कर लो सब्सक्राइब अरे कर लो लाइक कर लो शेयर कर लो और भीया मास्क सेंटाइब सब कर लो ठीक है ठीक है